नमस्कार, आप देख रहे हैं next9news bhojpuriya और मैं हूं आपके साथ अभिलाष पांडे। स्वागत करते हैं आपका हमारे खास प्रोग्राम सुपरस्टार स्पेशल में। दोस्तों, पिछले एपिसोड में हमने आपको सुपरस्टार पवन सिंह की राजनीति में एंट्री के बारे में बताया था। इस एपिसोड में हम बात करेंगे कि पवन सिंह के कुछ ऐसे अनछुए पहलुओं की जो शायद ही आप तक पहुंच पाए हों। दोस्तों, सबसे पहले तो आपको ये बताना चाहेंगे, जिस फिल्म की चर्चाएं काफ़ी दिनों से हो रही थी कि सुपरस्टार पवन सिंह फिल्म सैया सुपरस्टार में एक अलग ही किरदार में नजर आएंगे, वो देखने को बहुत जल्द मिल जाएगा। लेकिन हाल ही में मंगलवार, बीते मंगलवार को सुपरस्टार पवन सिंह की फिल्म सैया सुपरस्टार का टीजर लॉन्च किया गया। इस फिल्म के टीजर को देखकर ही लगता है कि ये फिल्म एक धमाकेदार एक्शन थ्रिलर फिल्म साबित होने वाली है। टीजर में ये दिखाया गया कि सुपरस्टार पवन सिंह एक गिटार लिए हुए हैं और वो जमकर पुलिस, लोगों का एक्शन और कई तरह की चीज़ें दिखाई गई हैं। और इस फिल्म के टीजर को देखकर लगता है कि जो श्रेयस फिल्म्स के बैनर तले जो ये फिल्म बन रही है वो काफ़ी धमाल मचाने वाली है। खास बात यह है कि सैया सुपरस्टार में पवन सिंह के साथ akshara singh, अरविंद अकेला उर्फ कल्लू और नेहा श्री भी शामिल हैं। इस फिल्म से दर्शकों को काफ़ी उम्मीदें हैं, क्योंकि ये तो हम सभी जानते हैं कि सुपरस्टार पवन सिंह की जब भी कोई फिल्म आती है वो भोजपुरिया बॉक्स ऑफिस पर नए रिकॉर्ड्स कायम कर देती है। और एक बार फिर सैया सुपरस्टार के टीजर को देखकर ये सही लगता है कि ये फिल्म भोजपुरी बॉक्स ऑफिस पर जमकर धमाल मचाने वाली है। तो आइए दिखाते हैं क्या कुछ खास है इस फिल्म के टीजर में, फिर आपके पास लौटते हैं।
सुपरस्टार और भोजपुरी गायक पवन सिंह की फिल्म सैया सुपरस्टार का टीजर लॉन्च हो चुका है। आपको बता दें कि एक मिनट छह सेकंड से इस टीजर की शुरुआत पवन सिंह के रोमांटिक स्टाइल में गिटार बजाते हुए और दूसरी तरफ गुंडों की धुलाई करते हुए देखे जा रहे हैं। फिल्म के पूरे टीजर में पवन सिंह गिटार के साथ नजर आ रहे हैं। टीजर में देखेंगे कि दुश्मनों को बिल्डिंगों के खिड़कियों से पिट कर निकल रहे हैं। टीजर में तीन गाड़ियां सड़क पर चलती हैं और दो गाड़ियां हवा में तैरती हुई नजर आ रही हैं। टीजर में पवन सिंह गिटार बजाते हुए सड़क पर स्टाइल से आ रहे हैं। फिल्म के पोस्टर में पवन सिंह, akshara singh के साथ अरविंद अकेला कल्लू भी साथ दिखाई दे रहे हैं। सैया सुपरस्टार के बारे में अगर बात की जाए तो फिल्म में akshara singh और पवन सिंह का रोल काफ़ी रोमांचक। फिल्म में akshara singh और एक स्टाइलिश कॉलेज गर्ल का किरदार निभा रही हैं। सैया सुपरस्टार के सेट पर अक्षरा ने स्वयं दर्शकों से गुजारिश की थी कि उनकी हर फिल्म में जिस तरह लोगों ने उन्हें प्यार दिया है उसी तरह अपना प्यार आने वाली सभी फिल्मों में बनाए रखें। अब देखना होगा कि पवन सिंह की akshara singh की इस फिल्म को दर्शक कितना प्यार देते हैं।
तो देखा आपने किस तरह से सुपरस्टार पवन सिंह की आने वाली फिल्म सैया सुपरस्टार का टीजर लोगों को किस तरह से पसंद आ रहा है। जब बीते मंगलवार इस फिल्म के टीजर को लॉन्च किया गया, दर्शकों की संख्या 10 लाख को पार कर चुकी है। तो इस फिल्म का टीज़र लोगों को काफ़ी पसंद आ रहा है। अभी ट्रेलर फिर भी बाकी है आना। तो इस ट्रेलर से किस तरह की उम्मीदें की जा रही हैं, इस बात का अंदाज़ा लगाया ही जा सकता है। दोस्तों, पवन सिंह को इंडस्ट्री का सुपरस्टार यूं ही नहीं कहते। पवन सिंह हमेशा अपनी दरियादिली और सरल अंदाज के लिए जाने जाते हैं। उनके अभिनय और गायकी का हर कोई कायल है। लोग उनकी गायकी को काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं। और यही नहीं, उनका जो पहला गाना जो सुपरहिट हुआ था, लगावे लू तू जब लिपस्टिक, इस गाने ने भोजपुरी वर्ल्ड में सनसनी मचा दी थी और वहां से उदय हुआ एक सुपरस्टार का, जिसका नाम था सुपरस्टार पवन सिंह। तो दोस्तों, ऐसे कई अनछुए पहलू हैं जो सुपरस्टार पवन सिंह को बाकी स्टार से काफ़ी अलग बनाते हैं। इस इंडस्ट्री में एक और बड़े सुपरस्टार हैं जिनका नाम है सुपरस्टार खेसारी लाल यादव। सुपरस्टार खेसारी लाल यादव को भी काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जाता है। दर्शक उन्हें भी अपना दर्शकों को वो भी अपना कायल बना लेते हैं। और सुपरस्टार खेसारी लाल यादव की भी खासियत ये है कि वो अपनी गायकी और अभिनय के अंदाज से दर्शकों के दिल में जगह बना लेते हैं। शायद इसीलिए हुए उन्हें आज इंडस्ट्री का सबसे चहेता सितारा कहा जाता है। तो चलिए आपको दिखाते हैं कि सुपरस्टार खेसारी लाल यादव की जो फैमिली है, यानी कि उनकी पत्नी उन और उनके जो दो बच्चे हैं, वो किस तरह सुपरस्टार पवन सिंह को पसंद करते हैं। क्योंकि दोस्तों, ये बहुत बड़ी बात है कि एक सुपरस्टार के बच्चे दूसरे सुपरस्टार को ज़्यादा पसंद करते हैं या फिर उनके गाने, उनकी फिल्मों को ज़्यादा पसंद करते हैं। और खेसारी की फैमिली मेम्बर्स इस बात को कहने से बिल्कुल भी नहीं हिचकिचाते। देखें हमारी खास रिपोर्ट।
Bhojpuri film industry के सबसे बड़े सुपरस्टार पवन सिंह को करोड़ों दिलों की धड़कन कहा जाता है। उनके दमदार अंदाज और बेबाक गायकी का हर कोई कायल है और इन दिनों एक बार फिर पवन सिंह सुर्खियों में है। दरअसल खबरों के मुताबिक ये पता चला है कि इंडस्ट्री के सबसे चहेते सुपरस्टार खेसारी लाल यादव की पत्नी और बच्चे पवन सिंह के काफी बड़े फैन हैं। खेसारी की फैमिली से जब ये पूछा गया कि उनका पसंदीदा सुपरस्टार कौन है, तो उन्होंने जवाब दिया कि उनके सबसे पसंदीदा सुपरस्टार पवन सिंह हैं। उन्होंने ये भी कहा कि वो पवन सिंह के हर गाने को सुनते हैं और उनकी फिल्मों को भी काफी ज्यादा पसंद करते हैं। आपको बता दें कि मौजूदा समय में दो ही ऐसे सुपरस्टार हैं जो फैंस और दर्शकों के दिलों पर राज करते हैं और उनका नाम है सुपरस्टार पवन सिंह और सबसे चहेते सुपरस्टार खेसारी लाल यादव। इन दोनों ही सुपरस्टार्स की गायकी और अभिनय का हर कोई कायल है। ऐसे में खेसारी की फैमिली का पवन सिंह को पसंद करना एक मिसाल कायम करता है।
तो देखा आपने किस तरह सुपरस्टार खेसारी लाल यादव के जो फैमिली है वो सुपरस्टार पवन सिंह को कितना पसंद करते हैं। यही नहीं, हाल ही में एक इंटरव्यू के दौरान खेसारी की जो बेटी हैं उन्होंने भी ये कहा था कि पवन सिंह का गाना उन्हें काफ़ी पस, आ, पसंद आता है और उन्होंने पवन सिंह द्वारा हाल ही में गाया हुआ गाना मेरे रश्के कमर भी गुनगुनाया था। तो ये चीज़ काफ़ी अनोखी लगती है भोजपुरी इंडस्ट्री में देखने को कि दो जो दो सुपरस्टार्स हैं जिनके बीच में काफ़ी कंपटीशन देखने को मिलता है, उनकी फैमिली एक दूसरे को काफ़ी ज़्यादा पसंद करती है। हाल ही में हुए पवन सिंह के देहांत के बाद खेसारी लाल यादव ने भी एक इंटरव्यू में कहा था कि जब वो प्रतिज्ञा मूवी के सेट्स पर थे, उस टाइम पवन के पिताजी वहाँ पर आ जाते थे और खेसारी को अपना छोटा बेटा कहते थे। तो इस तरह की चीज़ें जो हैं इन सुपरस्टार्स को लो, लो, आम लोगों से काफ़ी अलग बनाती हैं। शायद इसी वजह से ये सुपरस्टार्स लोगों के दिलों में राज करते हैं। सुपरस्टार खेसारी लाल यादव और सुपरस्टार पवन सिंह की बात तो हो गई, तो चलिए हम बात करते हैं तीसरे सुपरस्टार की। उस सुपरस्टार का नाम है दिनेश लाल यादव उर्फ निरहुआ। दोस्तों, निरहुआ और टॉप एक्ट्रेस आम्रपाली दुबे की जोड़ी को सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता है। यही नहीं, ये जोड़ी इंडस्ट्री की नंबर वन जोड़ी भी कही जाती है। तो ये जोड़ी एक बार फिर से सुर्खियों में आई है। हालांकि काफ़ी दिनों बाद आई है ये जोड़ी सुर्खियों में, और क्यों आई है ये भी आपको बता देते हैं। दरअसल फिल्म गबरू की शूटिंग शुरू हो चुकी है और इस फिल्म में एक बार फिर सुपरस्टार दिनेश लाल यादव और आम्रपाली दुबे की जोड़ी नजर आने वाली है इस फिल्म में। अब इस फिल्म में काफ़ी कुछ खास है। सबसे पहली बात तो ये है कि ये फिल्म एक सोशल मैसेज पर आधारित होगी। इस फिल्म को काफ़ी अलग ढंग से डिज़ाइन किया जा रहा है, इस फिल्म को काफ़ी अच्छे ढंग से बनाया जा रहा है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि निरहुआ प्राइवेट लिमिटेड जो इनकी जो एक कंपनी है जो मूवीज़ को प्रोड्यूस करती है, वो बड़े बजट की फिल्मों के लिए काम करती है। तो ये गबरू भी एक बड़े बजट की फिल्म आने वाली है और इसमें जो सबसे ज़्यादा बेहद ख़ास चीज़ है वो ये है कि एक एक्शन सीक्वेंस जो रखा गया है इस फिल्म में वो है कि निरहुआ और आम्रपाली शेर से भिड़ते हुए दिखाए जाएंगे। खबरें अभी तक यही आ रही हैं कि सुपरस्टार दिनेश लाल यादव उर्फ निरहुआ और टॉप एक्ट्रेस आम्रपाली दुबे का सामना शेर से होगा और ये भोजपुरी इतिहास में पहली बार होगा, इंडस्ट्री के इतिहास में पहली बार होगा कि ये दोनों ही सुपरस्टार्स या ये दोनों ही स्टार्स एक दूसरे के मिलकर शेर का सामना करेंगे, क्योंकि शेर का यूज़ जो है अभी तक bhojpuri film industry की किसी भी फिल्म में नहीं हुआ है। तो सबसे देखना दिलचस्प होगा कि गबरू के में जो ये एक्शन सीन रखा गया है ये दर्शकों को कितना पसंद आता है। साथ ही आपको ये भी बता दें कि फिल्म गबरू के लिए अलग-अलग लोकेशंस पे शूटिंग की जा रही है, देश के बाहर भी शूटिंग की जाएगी इस फिल्म की और ज़्यादातर शूटिंग इस फिल्म की उत्तर प्रदेश में की जाएगी। तो आइए आपको दिखाते हैं फिल्म गबरू में और क्या है कुछ खास, देखें हमारी खास रिपोर्ट में।
भोजपुरी फिल्मों के सबसे बड़े सुपरस्टार दिनेश लाल यादव उर्फ निरहुआ बॉलीवुड की देसी गर्ल यानी कि प्रियंका चोपड़ा के बॉक्सिंग ट्रेनर सुनील थापा से लड़ाई करेंगे। आपको बता दें कि सुनील थापा ने प्रियंका चोपड़ा की सुपरहिट फिल्म मैरी कॉम में उनके ट्रेनर की भूमिका निभाई थी और अब सुनील पहली बार भोजपुरी फिल्म के पर्दे पर निरहुआ चलल लंदन में दिखाई देंगे। आपको बता दें कि जुबली स्टार निरहुआ ने अपने इंस्टाग्राम पोस्ट पर सुनील थापा के साथ वाली एक फोटो पोस्ट की है जिसमें वो खून से लथपथ दिखाई दे रहे हैं। खास बात यह है कि सुनील थापा निरहुआ चला लंदन में विलन की भूमिका में है, जिनका सामना निरहुआ से होता है। आपको बता दें कि पशुपतिनाथ प्रोडक्शंस के बैनर तले बन रही निरहुआ चला लंदन के निर्माता हैं सोनू खत्री, सूरज खड़का और मंदार कुमल, जिसके निर्देशक है चंद्रा पंत। भोजपुरी जगत के जाने माने लेखक निर्देशक संतोष मिश्रा ने फिल्म की कहानी लिखी है। देसी मिट्टी की खुशबू लिए निरहुआ चला लंदन न सिर्फ एक बड़े बजट की फिल्म है, बल्कि कई देशों के खूबसूरत लोकेशन पर इस फिल्म ये दिखाई देगी। फिल्म में भोजपुरी फिल्म जगत की सबसे हिट जोड़ी निरहुआ और आम्रपाली एक बार फिर एक साथ दिखाई देंगे।
तो निरहुआ की आने वाली फिल्म गबरू की अभी से चर्चाएं शुरू हो गई हैं, अभी से यह फिल्म सुर्खियां बटोर रही हैं, लेकिन ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कितनी बड़ी हिट साबित होती है ये देखना दिलचस्प होगा। दोस्तों, हमारी इस खास पेशकश में हमने आपको दिखाया कि किस तरह सुपरस्टार पवन सिंह की फिल्म सैया सुपरस्टार का टीजर लोगों को पसंद आ रहा है और इस फिल्म से लोगों को काफ़ी उम्मीदें हैं। उसके बाद हमने बताया कि दो सुपरस्टार्स यानी कि सुपरस्टार खेसारी लाल यादव और सुपरस्टार पवन सिंह के बीच जो हमेशा कहा जाता है कि इनके बीच में अनबन रहती है, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं, क्योंकि खेसारी की फैमिली पवन सिंह को काफ़ी ज़्यादा पसंद करती हैं, उनकी जो गायकी है उनके अंदाज़ को सलाम करती है, उनकी फिल्मों को सलाम करती हैं। तो इस तरह से ये अटकलें जो हैं ये महज एक अफवाह ही समझना सही होगा। उसके बाद हमने आपको बताया कि किस तरह से सुपरस्टार दिनेश लाल यादव उर्फ निरहुआ और top actress Amrapali Dubey action sequence में शेर के साथ लड़ते हुए नजर आएंगे। तो इस खास पेशकश में सिर्फ इतना ही। अगले एपिसोड में फिर मुलाकात होगी, किसी अन्य सुपरस्टार से जुड़े अनछुए पहलू को हम फिर से जानेंगे और हम आप तक लेकर आएंगे। लेकिन तब तक के लिए हमें दे दीजिए इजाज़त और हाँ, हमारे channel next9news bhojpuriya को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नमस्कार।